यहां पे अब मैं कर रहा हूं next देखिए 3 by 2 तो ऐसे ही रहेगा बस देखिए 3x 3x यहां पर भी क्या होना चीए x approaches to 0 नहीं होना चीए 3x approaches to 0 होगा limit change कर लेंगे as x approaches to 0 multiplying by 3 on both side 3x approaches to 0 इसी तरीके से 2x 2x तो यहां पर भी क्या होना चीए 2x as x approaches to 0 multiplying by 2 on both side 2x approaches to 0 तो देखिए theta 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 ठीक है तो यह बुड़ा कितना हो जाएगा limit theta approaches to 0 sin theta by theta is equals to 1 से यह 1 हो गया यह भी कितना हो गया 1 तो 1 by 1 is equals to 3 by 2 ठीक है तो इस तरीके से हम question को करते हैं next देखते हैं इसमें next question है मेरे पास limit x approaches to 0 जेक हैं जेक हैं जेक हैं limit x approaches to 0 cot 2x cot 2x minus cos 2x minus cos 2x divided by x x देखिए simple क्या करना है cot दिया है cot दिया है तो आप इसको किसी तरीके से sign on cos के टम में लेओ और आपका जो question है वो कैसा बन जाएगा जैसा आपने पुराने questions किया है तो देखिए this equals to limit x approaches to 0 को क्या लिख सकते हो आप cos by cot theta क्या होता है cos theta by sin theta तो cos 2x divided by sin 2x minus cos से क्या होता है 1 by sin 1 by sin 2x divided by x है x कर दिया ठीक है बस अब यह question last time जैसा बन जाएगा limit x approaches to 0 LCM ले लेंगे sin 2x sin 2x का calcium कितना हो जाएगा sin 2x ही हो जाएगा तो यह भी किसी से multiply नहीं होगा और यह भी किसी से multiply नहीं होगा ना दोनों के denominator से में ना तो numerator में क्या हो जाएगा cos 2x minus 1 और यह divided by x नीचे है यह जो मैंने किया है यह पूरा यह solve किया ठीक है और नीचे क्या है x है अब is equals to limit x approaches to 0 minus common ले लो आप numerator से तो minus common ले लिया तो क्या हो जाएगा 1 minus का था तो क्या हो जाएगा plus का और कॉसे क्सा था प्लस का तो कैसा हो जाएगा माइनस का ठीक है कि अब लिए है क्यों लिए है विकॉस मेरे को एक फॉर्मला परता है देखिए 1 minus cos 2 theta is equals to 2 sin square theta यह हम लोग अप्लाई करते है ठीक है और यह sin 2x नीचे आ जाएगा तो sin 2x यह नीचे आ गया into x या x को आप sin 2x से पहले लिख लो confusion ना हो x into sin 2x ठीक है बस अब हम क्या करते है माइनस का sin यह limit से आगे लिए है limit x approaches to 0 ठीक है 1 minus cos 2x 1 minus cos 2 theta 2 sin square theta तो 2 sin square theta की जगा क्या जाएगा देखिए cos 2x है ना यहां तो theta की जगा क्या जाएगा x 2 sin square x ठीक है divided by x into sin 2x क्या होता है यह देखिए एक formula मैं नहीं आके note किया है sin 2 theta 2 sin theta into cos theta तो sin 2x 2 into sin x into cos x चेक है अब ध्याब से देखिए इस sin square x को आप क्या लेख सकते हो sin square x को आप क्या लेख सकते हो sin x into sin x sin x into sin x ठीक है अच्छा मैंने आपको क्या बुला था कि या तो x देखिए x approaches to 0 है तो या तो x by x problem कर रहा होगा है ना x की value 0 x की value 0 by 0 तो x by x तो मुझे कहीं पर दिखता नहीं है तो कौन problem कर रहा होगा इस variable का कोई technometric function मतला x का technometric function sin x by sin x problem करेगा क्योंकि sin 0 कितना होता है 0 sin 0 कितना होता है 0 by 0 मतलब sin x और sin x cancel होना चाहिए यही reason है मैंने numerator में sin square x को sin x sin x कर लिया और sin 2 x को मैंने 2 sin x into cos x note कर दिया देखिए यह sin x से sin x cancel हो गया यह 2 से 2 cancel हो गया क्या हो गया आपके पास sin x by x minus limit x approaches to 0 sin x by x into क्या हो गया 1 by cos x ठीके बस आब आप limit अप्लाई कर दो क्या problem है तो यह तो यह इस इकोल्स टू माइनस लिमिट एक्स अप्रोच इस तू वियो इस फंक्शन पर अप्लाई करो उसके बाद इस फंक्शन पर अप्लाई करो तो sin x by x into limit x approaches to 0 1 by cos x 1 by cos x ठीके माइनस तो ऐसे ही रहेगा और देखिए थीटा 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 एक्स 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 तो कितना हो जाएगा यह 1 कौन से फॉम्ले से limit थीटा अप्रोच इस तो 0 sin थीटा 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 इस इकोल्स टू 1 ठीके यह limit x approaches to 0 numerator 1 कर लगी तो 1 ही आएगा और denominator cos x cos 0 1 ठीके is equals to minus 1 into 1 by 1 1 is equals to minus 1 ठीके नेक्स कोश्चन है थोड़ा से जल्दी कोश्चन है नेक्स कोश्चन जो है मेरे पास ठीके तो उसमें आपको रवसा धान रखना है और formula उसमें यह वाला देखें जिए अपलाई करेंगे हम tan 2 theta is equals to 2 tan theta upon 1 minus 10 square theta और इसी तरीके से tan 3 theta is equals to 3 tan theta minus tan 2 theta divided by 1 minus 3 tan square theta चीए देखिए यहाँ पे theta होना चीए x की जगा और यहाँ पे theta होना चीए चीए question है मेरे पास इसको थोड़ा सा ध्यान से करेंगे चाहिए इसमें आपको problem हो सकती इस question में यह मैंने RD Sharma से लिया हुआ है question थोड़ा सा lengthy है देखिए limit x approaches to 0 tan x tan x plus 4 tan 2 x 4 tan 2 x minus 3 into tan 3 x divided by x square tan x x square into tan x देखिए कैसे करेंगे अभी मैंने आपको क्या बताया था तोड़ी दिर पहले भई x approaches to 0 है न तो या थो x by x आ रहा होगा यह problem कर रहा होगा है ना 0 by 0 तो यह x by x से cancel हो जाया x by x आ रहा हो तो x x से cancel हो जाना चाहिए ना तो 0 by 0 नहीं आएगा और मैंने क्या बोला था x का कोई technometric function तो x का कोई technometric function tan ले लो tan x by tan x तो tan x की value 0 रखो tan 0 by tan 0 तो यह आजागा 0 by 0 यह नोगी tan 0 0 होता है 0 by 0 इसको में तब क्या cancel होना चाहिए tan x से tan x cancel होना चाहिए denominator में तो है आपके पास tan x numerator में आपके पास tan x केवल यहां पर है यहां पर नहीं है यहां पर नहीं है तो आपको numerator में किसी भी तरीके से tan x common लेना पड़ेगा इस पूरे में से चीक है तो देखो कैसे करो गया is equals to limit x approaches to 0 यह tan x लिखा है इसको मैंने ऐसे लिख दिया 4 into tan 2 theta यह देखिए तरह tan 2 theta theta की जगा x से मेरे पास वहां पर कोई प्रडूल नहीं है tan 2 theta 2 tan theta upon 1 minus tan square theta tan 2x की जगा क्या लिखोंगे में 2 into tan theta की जगा x divided by 1 minus tan square x 1 minus tan square x minus 3 into यहां से देखिए जरा tan 3 theta क्या होता है tan 3 theta क्या होता है 3 tan theta minus tan cube theta तो 3 tan theta की जगा क्या जगा x minus tan cube x tan cube x और divided by 1 minus 1 minus 3 tan square theta की जगा क्या जगा x ठीक है तो यह तो होगा numerator और divided by क्या लिखा हुआ है x square into tan x ठीक है अब ध्यान से देखिए मैं यहीं पर कर दे रहा हूँ देखिए यहां से tan x आपको मिल गया यहां पर भी tan x है इस term में भी tan x नहीं पड़े लाए तो यहां से आप tan x common में ले लो देखिए यहां पर tan x है और यहां पर tan x नहीं है तो आप बना लो tan cube x को आपके लिख सकते हूं tan cube x को आपके लिख सकते हूं tan x into tan square x ऐसा आप लेख सकते हूं तो इसको मैंने बना लिया tan cube x को tan x into tan square x ऐसा मैंने इसको बना लिया और यहां से यहां तक क्या कमन आ रहा है? tan x, ठीक है? तो देखिए, यह 3 into tan x जब मैं कमन लोगा तो यह भी हट जाएगा और यहां से यह भी हट जाएगा तो क्या बचेगा आपके पास? 3 minus tan square x या आपके पास रैकेट में बच्चेगा हूँ ठीक है अब ध्यान से देखिए अगर मैं इस पूरी को ऐसे स्क्वायर रैकेट में लिख्ट हूँ ठीक है यह करली ब्रेस्स में लिखूँ बिकाज यह नॉर्मल ब्रेस्स अभी लगे हूए ना करली का यूज करना है यहां से देखिए यह टैन एक्स है और यह टैन एक्स है यह मैंने कॉमन ले लिया तो क्या हो देगा लिम्यक्स एक्स अप्रोच इस तो जीरो टैन एक्स लेखिए टैन एक्स यहां से चला गया तो यहा बची अ होगिन वन कर सकते हो टैन एक्स न न प्लस फॉर थर व्यञा रूवर वा टैन इस तो चला गया लिया divided by 1 minus 10 square x minus देखिए ये 3 ऐसे ही रहेगा ये 10 x चला गया है और bracket में जो है वो वैसे ही रहेगा 3 minus 10 square x over 1 minus 3 10 square x ठीक है डिवाइड़ बाय है क्या है आपके पास x square in to tan x को में tan x into x square भी लेख सकता हूं देखिए tan x से tan x cancel हो गया है यहीं मुझे cancel करना था अब numerator में आप L same ले लो देखिए limit x approaches to zero इसको इससे multiply कर दो आपस simple ठीक तो मैंने इन दोरों को क्या कर दिया multiply देखिए 1 minus tan square x into 1 minus 3 tan square x multiply कर दिया ठीक है ना देखिए 1 के नीचे कुछ भी नहीं है ना तो 1 minus 10 square x है ना तो 1 minus 3 tan square x है तो 1 किससे multiply हुआ इस पूरे लस्यम भी आप छोटी classes में कैसे करते थे 1 by 2 plus 1 by 3 minus 1 by 2 या 1 by कुछ भी है 5 है पहला आप इसका L same लेते थे या छोटे option से कर लेते है यह देखिए 1 by 2 ऐसा ठीक तो यह 1 होता था जब देखिए ना इसका कितना आता था 3 2 2 3 2 2 इस 1 को आप किससे multiply करते थे 1 के नीचे क्या zone करते थे 1 और और LCM जो था 6 को आप divide किससे करते थे 1 के denominator 1 से तो कितना आता था 6 और 6 को 1 से क्या करते थे है multiply मतलब इस 1 को हम इस पूरे से ही multiply जैसे कि यहां पर हमने क्या किया है 3 2 2 6 1 इंटो 6 प्लस 1 इंटो 2 माइनस 2 इंटो माइनस 1 इंटो 1 इंटो 3 इसको इधर इसको इधर और 1 से इन दोनों के product इसी तरीके से हम यहां पर भी करेंगे 1 से हम इन दोनों के product को multiply करेंगे तो 1 इंटो 1 माइनस 10 स्कूर एक्स इंटो 1 माइनस 3 इंटो 10 स्कूर एक्स ठीक है तो यह तो हो गया 1 का प्लस लगा है लगा दिया 8 को किसे multiply करोगे 8 इंटो इससे multiply करेंगे इंटो 1 Mाइनस 3 10 स्कूर एक्स ठीक है फिर मैनस लगा है मैनस लगा दिया 3 te grants स्कूर एक्स दो लिख दिया ौह इससे ही लिख दिया इन इसको किससे इंटी colors करोगे उससे म्लिबिबाग करोगे जो इसकी इन मोनेटर में नहीं हें कौन नहीं है ग्स से 1 माइनस ये 2 आ है x को कम the ten बिद्दिया चिकर दीए इन और को डिवाइडाइं sul getting उने है जिए में नीचे आजाएगा ते की और दीकिकर एको ज्केसाथ करेंगी नीचे तरीएकk кे सथ वे के यह ऐं इसको सोफ करेंगे चलिए इसको स्फ करते हैं जिए किस तरीके dużo मॉर्ण देखिए, 1 से इन दोनों ब्रैकेट को मल्डिप्लाई करेंगे, तो वापस यह दोनों ब्रैकेट आएंगे, तो बस मैं इन दोनों ब्रैकेट को सिंपल सॉल्व कर ले रहा हूँ, देखिए, देखिए, टो यह दोनों, जाँ ना, बस ब्रैकेटएं, सॉल्व कर लीजे, 1 इंटो 1, 1, प्लस मैंनस, मैंनस, 1 इंटो 3, 3, और 10 स्कॉर, x, 3, 10 स्कॉर, x, छीक है, simple करना है सिप करके आराम से minus plus minus minus tan square minus tan square x into one और tan square x into one कितना हो जाएगा tan square x से होगा ठेक अब देखो minus minus plus plus minus minus plus और tan square x into 3 tan square x कितना हो जाएगा 3 tan to the power 4 x अरा यह दिखिए ना, माइनस माइनस प्लस हो गया, ठीक है, और 3 है, 3 है, tan square x into tan square x, tan square x into tan square x, कितना होगा, tan की power 4x, क्योंकि base से में power क्या हो जाएंगी, add, tan की power 4, बस एक बर 1 को उठा के पूरे से कर लिया, फिर माइनस tan square x को पूरे से कर लिया, इतना आ गया, अब प्लस लगा है नहीं, प्लस लगा दिया, ठीक है, अब 8 से इस bracket open कर देते हैं, 8 बंजा 8, प्लस माइनस माइनस, 8 3 जा 24, 24 10 square x, ठीक है, माइनस का 3, ऐसे ही आप रहने दो, और इन दोनों ब्रैकेट को बैसे ही solve कर लो, जैसे इन दोनों ब्रैकेट को आपने solve किया था, तो इन दोनों ब्रै 3 into tan square x, 3 tan square x, अब, minus tan square x को 1 से multiply कर रोगे तो कितना जाएगा, minus plus, minus, minus tan square x into 1, tan square x, तो minus tan square x, minus tan square x, ठीक है, फिर, minus, minus, plus, minus, minus, plus, tan square x into tan square x, tan, to the power 4 x, ठीक है, ऐसा हो गया, और divided पर क्या है, बस अभी आराम से simplification है, simple, technometry का simplification है, और तुछ नहीं, x square into 1 minus tan square x into 1 minus 3 tan square x, ठीक है, देखें, ये problem नहीं करेगा आपको ले नाउन इंटर में, है न, ध्यानक सागर आपको देखो, तो ये problem नहीं करेगा, because 1 minus tan square 0, 0, 1 minus 0, 1, 1 minus 3 into 0, 1, तो ये दुम्रा टम होजे problem नहीं करेगा, problem शायद कौन कर फेक्टर ये x square है, तो चलिए देखते हैं, इसमें like terms हम देखते हैं कौन-कौन से, limit, x approaches to 0, ठेक्या, 1 minus, देखिए, यहाँ पर, पर इस ब्रैकेट को पिन कर लेते हैं, minus 3 tan square x minus tan square x plus 3 tan to the power 4 x plus 8 minus 24 tan square x, bracket open करे, minus plus, minus 3, 3 is a 9, जेखिए, minus minus plus, 3, 3 is a 9 tan square x, 9 tan square x, minus plus, sorry, minus minus plus, plus 3 into tan square x, 3 into tan square x, जेखिए, अब एक बच्चा होगा है, minus plus, minus 3 into tan to the power 4, 3 tan to the power 4, कैसा हो जाएगा, minus का, minus plus, minus, जेखिए, अब दिबाइट बाइट बाइए, x square, 1 minus tan square x into 1 minus 3 into tan square x, जेखिए, जेखिए, ये हो गया, is equals to limit, x approaches to 0, जेखिए, ध्यान से देखिए, जेखिए, देखिए, plus 3 tan square x, और यहाँ पर minus 3 tan square x, ये cancel हो गया, ठीक है, और देखिए, अब लाइक टम्स को हम लाते हैं, सबसे पहले क्या करेंगे, highest power वाला टम्, तो highest power वाला टम् देखिए, ये देखिए, tan का square का टम्, तो minus tan square x, और गहीं पर tan square x type का, येस, plus 9 tan square x, और minus 24 tan square x, तो लिख लिए मैंने, minus, plus 9, पहले लिख लिखते हैं, plus 9 tan square x, और minus 24 tan square x, highest power से lower की तरफ चलना शुरू करवा, तो tan square के टम् सारे हो गया, देख लेते हैं, ये देखिए, ये हो गया है, tan square x, minus 24 square x भी हो गया है, और 9 tan square x भी हो गया है, ठीक, अब tan की पावर, 1 वाला टम् तो नहीं है, कोई, हाँ, नहीं, तो अब कौन से टम्स आएंगे, constant term, constant term कौन कौन से, देखिए, plus 1, ठीक है, और, और कोई constant term, plus 8, ठीक है, और कोई constant term, minus 9, बस, अब कुछ नहीं बच्चा होगा है, divided by, क्या हो जाएगा, x square into, 1 minus tan square x into, 1 minus 3, tan square x, ठीक है, देखिए, 8 plus 1, कितना हो गया, 9, ठीक है, तो 9 minus 9, cancel हो गया है, और देखिए, ये like terms है ना, minus plus, minus, बच्चाइन लगेगा, larger number गा, तो 9 minus 1, 8, तो, minus tan square x plus 9, tan square x, plus 8, plus 8, tan square x, अब देखिए, फिर से ये दोनों क्या है, ये 9 से 9 तो cancel हो गया है, और plus minus, minus 24, minus 8, कितना हो जाएगा, 16, 16, tan square x minus का, minus 16, tan square x, ठीक है, अब, अब, minus 16 constant है, limit के बाहर ला सकता हूँ, मैं, limit x approaches to 0, क्या हो जाएगा, tan x, tan x by x का, whole square मैं लिख सकता हूँ, किसको, देखिए, tan square x था रहा, उसको tan x लिख दिया, और x था, उसको x लिख दिया, और whole square लगा दे, बिकॉज असका है, x का भी square है, into, 1, y, क्या हो गया, 1 minus tan x, tan square x, into, 1 minus 3, tan square x, ठीक है, अब, बस, simple, limit apply कर दीजे, ठीक है, तो limit आप अप्लाई करोगे, तो क्या हो जाएगा, यह थोड़ा सबस, calculation की, इसमें, LCM लेके, उसको आपको ध्यान से करना है, देखिए, is equals to minus 16, limit x approaches to 0, tan theta by theta, हाला की, दो बार है, कोई बार नहीं, यह देखो, आप ऐसा देख लो, limit x approaches to 0, tan x by x into tan, x by x into, इस function पर भी limit लगेगी, limit x approaches to 0, this 1, 1 by 1 minus, tan square x into, 1 minus, 3 tan square x, ठीके ना, minus 16, देखिए, कौन सा फॉर्म लगाओगे, limit theta approaches to 0, tan theta by theta, 1 उता है, प्रूफ भी कर रहा थी मैंने, direct application है, तो एक बार इस पर limit लगाओगे, तब भी 1, और tan x by x पर limit लगाओगे, फिर भी 1 into 1 by, value put करिए, 1 minus limit x की value 0 रखो, तो tan square 0, tan square 0, कितना होगा, 0, ठीके, 1 minus 0 into, 1 minus 3 into tan square 0, 0, tan square 0, 0 क्यों होगा, तबी, tan 0 कितना होता है, चार्ट में, 0, तो tan square 0 भी 0, बस यह आपका answer आगया, minus 16, 1 minus 0, 1, और 1 minus 3 into 0, 0, 1 minus 0, 1, ठीके, 16 बंजा 16, 16 बंजा 16, 1, और divided by, था minus 16, divided by 1 minus 16 इसका answer है, ठीके, तो इस तरीके से हम questions को करते हैं, चलिए, next questions में देखता हूँ है, मेरे पास है, ठीके में देखता है, ठीके में देखता है, sin x limit, x approaches to 0, sin x, sin x minus 2 sin 3 x plus sin 5 x, sin 5 x, divided by x, देखिए, या तो x problem कर रहा होगा, या तो x का कोई function problem कर रहा होगा, ठीके, तो अगर एक चीज़ और आप ध्यान से देखते हो, यहाँ पे देखिए, यहाँ लाइक टर्ण से आप ड्रेक कर लोगे ना, इसको दो पार्ट में, अब माइनस 2 sin 3 x को आपके लिख सकते हो, माइनस 3 x, माइनस 3 x, प्रकॉस देखिए, आप वापस सॉल्फ करोगे, माइनस माइनस प्लस, तो, माइनस माइनस प्लस, साइन लगेगा, इसका माइनस का, माइनस 2 times sin 3 x वापस आजाएगा, तो, माइनस 2 times sin 3 x को मैं क्या लिखूँगा, बई, जिनको नहीं समझ जाना, बैसे कर फ्रेक्ट हो, आप sin 3 x को कुछ फो फो चला प्रेमन में किये, सपोस क्या है, y तो, माइनस 2 y को आप क्या लिखूगे, माइनस y, माइनस y लिखूगे न, y की जगा क्या, sin 3 x तो, minus sin 3 x, minus sin 3 x, is equals to minus 2 into y, kya है, sin 3 x, तो इस तरीके से, माइनस 2 sin 3 x को, दो बाट्स में, ब्रेक कर लोगे, ठीक है, उससे आपका क्या फायदा है, आपको फॉर्मूला बन जाएगा कौन सा, ये बादा, sin c plus d का बनेगा, या तो, sin c minus d का बनेगा, plus equals to limit, x approaches to 0, sin x minus, minus 2 sin 3 x की जगा क्या लिख दिया है, sin 3 x minus, sin 3 x, और plus sin 5 x तो है, ऐसे, कोई प्राब्लम नहीं है, divided by x, चेक है, अब इसको थोड़ा सा और रियरेंज करना है ना, limit x approaches to 0, sin x minus sin 3 x, चेक है, sin 5 x को पहले रिख दो, तो plus sin 5 x minus sin 3 x, चेक है, अब देखो, आपका फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा, ये दिखिए, sin c minus sin d, sin c minus sin d, चेक है, अप्लाई कर देते हैं, divided by x है, as equals to limit, x approaches to 0, sin c minus sin d, 2 sin c minus d by 2, ये देखिए, sin c minus sin d, 2 sin c minus d by 2, into cos c plus d by 2, ये देखिए, चेक है, तो, अब c जैसे कौन behave कर रहा है, x, और d जैसे कौन behave कर रहा है, 3x, चेक है, तो sin c minus sin d, 2, sin c minus d by 2, मतलब 2 sin, देखिए, मैं direct करना हूँ, 2 sin c minus d, मतलब x minus 3x by 2, चेक है, into cos c plus d by 2, cos c plus d by 2, plus लगा है, लगा दिया, इसमें भी भई होगा, 2 into sin 5x c, और 3x d जैसे बहेफिए करेगा, sin c minus d by 2, 5x minus 3x by 2, 2 into cos c plus d by 2, मतलब 5x plus 3x by 2, यह 2 से 2 cancel नहीं करना है, यह angle के साथ है, पहले भी मैं आपको बता चुक हूँ, चीक है, यह हो गया है, x, अब देखिए, इसको मैं आपको solve करने जारा हूँ, यह निए पर, x minus 3x कितना होता है, देखिए,